हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं Chef Ashok स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok.
अगर आप जिम जाते हैं, डाइटिंग करते हैं या फिर वेट कम करना चाहते हैं तो आपके लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी लेके आ गया हूँ। आज हम बनाएंगे चिकन ब्रोकली टॉस सैलेड। ये खाने में टेस्टी तो होगा ही होगा, आपको भरपूर मात्रा में प्रोटीन भी देगा। और ज़्यादातर हम चिकन ब्रेस्ट को बॉयल करते हैं ना, चिकन ब्रेस्ट हार्ड हो जाती है। देखिए कितनी जूसी चिकन ब्रेस्ट है। तो इसको बॉयल करने का तरीका बताऊँगा और ब्रोकली को कैसे स्टीम करना है वो भी बताऊँगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने दो पीस ब्रेस्ट के लिए चिकन ब्रेस्ट के। सबसे पहले आपने क्या करना होता है, चिकन ब्रेस्ट के ऊपर अगर ना फैट हो तो अपने फैट निकाल देने हैं। और ये जो चिकन ब्रेस्ट होती है, पर 100 ग्राम चिकन ब्रेस्ट के अंदर एक सौ पैंसठ ग्राम कैलोरीज, इकतीस ग्राम प्रोटीन और दो ग्राम फैट होता है। तो ये देखिए इस तरह से आपने फैट को पहले रिमूव कर देना है। फिर आप कोई भी एक क्लीन फॉइल का टुकड़ा ले लीजिए, कोई भी पॉलीथीन बैग ले लीजिए और इसको ना चिकन ब्रेस्ट के ऊपर रखना है, क्योंकि चिकन ब्रेस्ट ना अंदर से हार्ड होती है। तो इसको सॉफ्ट करने के लिए ऊपर से आपने इस तरह से प्रेस करना है। देखिए मेरे पास हैमर है, मैं हैमर से प्रेस कर रहा हूँ। आपके पास बेलन हो जैसे जिससे रोटी बनाते हैं, उससे भी आप इसको इस तरह से प्रेस कर सकते हैं। इससे चिकन ब्रेस्ट ना अंदर से सॉफ्ट हो जाएगी, टूट जाती है ना तो जल्दी बॉयल हो जाती है। देखिए अब हम इसको बॉयल करेंगे। तो एक कढ़ाई में आपने पानी को बॉयल करने के लिए रख लेना है और ठंडे पानी में आपने चिकन को डाल देना है बॉयल करने के लिए। देखिए इस तरह से। फिर आपने इसके बाद गैस की फ्लेम चालू कर देनी है। आप चाहे इसमें फ्लेवर भी डाल सकते हैं, थोड़े से होल स्पाइसी डाल सकते हैं, थोड़े से हर्ब्स डाल सकते हैं ताकि अच्छा फ्लेवर भी आ जाए ब्रेस्ट के अंदर। मैं इसको सिंपल तरीके से बॉयल कर रहा हूँ। और ये देखिए गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में आपने चिकन ब्रेस्ट को नौ से दस मिनट तक बॉयल करना है। आपकी चिकन ब्रेस्ट नौ से दस मिनट में अच्छे से बॉयल हो जाएगी। यहाँ पे टोटली दस मिनट तक मैंने चिकन ब्रेस्ट को बॉयल किया है। ओवर कुक नहीं करना है कभी भी चिकन ब्रेस्ट को। ओवर कुक करते हैं चिकन ब्रेस्ट खाने में हार्ड हो जाती है। इसके बाद हम इसको निकाल देते हैं और क्या देखिए निकाल के मैंने इसको चॉपिंग बोर्ड के ऊपर रख दिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो क्या देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कितनी सॉफ्ट और देखिए आराम से कट रही है ना। अगर आपकी चिकन ब्रेस्ट ज़्यादा मोटी हो, केवल मोटी चिकन ब्रेस्ट होती है ना, तो आप उसको दस से बारह मिनट तक बॉयल कर सकते हैं, बट ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, बस इस बात का ध्यान रखना है। तो ये देखिए अच्छे से पक चुकी है चिकन ब्रेस्ट अंदर से। तो इसी तरह से आज के बाद आपने इसको बॉयल करना है, एकदम सॉफ्ट रहेगी और अंदर से जूसी रहेगी आपकी जो चिकन ब्रेस्ट बनेगी। और साथ में ब्रोकली को बहुत अच्छा सोर्स माना गया है प्रोटीन, विटामिन्स, आयरन, कैल्शियम का। तो हम ब्रोकली का यूज़ करेंगे इसके साथ में। ब्रोकली लिए मैंने दो सौ ग्राम, इसको छोटे छोटे पीसीज में काट लिया है। तो ब्रोकली को हम स्टीम करेंगे। स्टीम करने से इसके न्यूट्रिएंट्स भी बने रहेंगे और ये ब्रोकली है ना सॉफ्ट भी हो जाएगी अच्छे से। अगर हम इसको बॉईल करते तो इसके सारे न्यूट्रिएंट्स निकल जाते। ब्रोकली को मैंने एक जाली के ऊपर रख लिया है और उसी पानी उसी कढ़ाई में स्टीम कर रहा हूँ जिसमें मैंने चिकन को बॉयल किया था, क्योंकि चिकन का जो पानी था वो गर्म था। तो देखिए इस तरह से आपने ब्रोकली रखनी है, ऊपर से कवर कर दीजिए। तीन से चार मिनट में आपकी ब्रोकली अच्छी तरह से स्टीम हो जाएगी और सॉफ्ट भी हो जाएगी और इसका कलर भी बहुत ही बेहतरीन आएगा। ब्रोकली को भी आपने ओवर कुक नहीं करना है। ओवर कुक करेंगे क्या होगा, ब्रोकली ना गल जाएगी। गल जाएगी जब आप इसको सौते करेंगे ना तो ये टूट जाएगी।
तो ये देखिए गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है। मीडियम फ्लेम में पूरे चार मिनट तक मैंने ब्रोकली को यहाँ पे स्टीम कर लिया है और कलर देखिए कितना बेहतरीन कलर आया ब्रोकली का। और इसके बाद आपने ब्रोकली को कढ़ाई में से निकाल लेना है और एक पीस खा के भी देख लीजिए। डंठल ना थोड़े से सॉफ्ट होने चाहिए, ज़्यादा हार्ड नहीं रहने चाहिए। और यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, एक छोटा चम्मच ऑलिव ऑयल डाला है मैंने इसके अंदर और साथ में आपने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन डालना है और इसके साथ में आपने थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची भी ऐड कर देनी है। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और इनको थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं यहाँ पे। अगर आप ऑयल बिल्कुल नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो ऑयल को आप स्किप कर दीजिए। गार्लिक और हरी मिर्ची को आपने ड्राई में ही भून लेना है यहाँ पे देखिए इस तरह से। फिर आपने इसमें थोड़ा सा प्याज डालना है, लंबा लंबा कटा हुआ प्याज डाल दीजिए। इसके साथ में आपने इसमें शिमला मिर्ची डालनी है। शिमला मिर्ची ना टेस्ट को बढ़ाएगी। तो यहाँ पे मैंने देखिए तीनों प्रकार की शिमला मिर्ची का यूज़ किया है। जो शिमला मिर्च होती है ना, इसमें कम मात्रा में कैलोरीज होती है, जो हमारे वेट को कंट्रोल करने में बहुत ही फ़ायदेमंद रहती है। तो गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है। हाई फ्लेम इनको थोड़ी देर के लिए पका लीजिए ताकि थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और इनके अंदर जो मॉइस्चर है ना वो ख़त्म हो जाए। फिर आपने इसमें स्टीम की ब्रोकली ऐड कर देनी है। साथ में आपने इसमें बॉयल किया हुआ चिकन भी ऐड कर देना है। चिकन के आप छोटे छोटे पीसेस भी कर सकते हैं। मैंने थोड़े से बड़े बड़े पीसेस काटे हैं। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में चिकन और ब्रोकली को भी थोड़ा सा ना गर्म कर लेना है और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं प्याज और शिमला मिर्ची के साथ में। फिर इसके बाद मिक्स करने के बाद आपने इसमें सीजनिंग ऐड करनी है। तो लास्ट में आपने इसमें थोड़ा सा काली मिर्च का क्रश डाल देना है। काली मिर्च से चटपटा सा टेस्ट आएगा। इसके साथ में आपने इसमें थोड़ा सा ओरिगेनो है तो ओरिगेनो डाल सकते हैं। स्वादानुसार आपने इसके अंदर नमक ऐड कर देना है। तो आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से इनको भी मिक्स कर लेते हैं। अब आपने चिकन को ज़्यादा पकाना नहीं है यहाँ पे, सिर्फ इनको मिक्स कर दीजिए। और एक बात, अगर आप खाने में ज़्यादा प्रोटीन लेते हैं ना तो आपको पानी उतना ही ज़्यादा पीना पड़ेगा। मान लीजिए आपने chicken salad खाया है तो आपको ना एक घंटे के बाद एक एक गिलास पानी का पीना ही पड़ेगा, तभी ये प्रोटीन अच्छे से डाइजेस्ट हो पाता है। और ये देखिए सैलेड बन के तैयार हो चुका है। लास्ट में आप इसके ऊपर थोड़ा सा लेमन जूस निचोड़ दीजिए और गैस की फ्लेम आपने ना बंद कर देनी है जब लेमन जूस डालना है, नहीं तो उससे कड़वा टेस्ट आता है। और अच्छे से मिक्स कीजिए और आप इसको गर्मा गर्म खा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।